नमस्कार आप देख रहे हैं डीजियाना नियूज, मैं दीपकर रजक आपका स्वागत करता हूँ आईए रुप करते हैं आज दिन भर की प्रमुख खबरों की तरह सरपंच पती की दादागिरी, रोजगार सहाएक प्रभारी सचिप को लगाई जम कर पिटाई पूरा मामला कैमरे में हुआ कैद, आपको पता देंगे ग्राम भैसाना की सरपंच लटूरी भाई के पती सरजंग सिंग यादव ने प्रभारी सचिप वेवम रोजगार सहाएक भगवत सिंग यादव को जम कर लाद गूसों से पीटा भगवत सिंग का आरोफ है कि सरपंच पती सरजंग यादव अपनी पत्नी लटूरी भाई के हस्ताक्षर खुद करता है साथ ही उसने सचिप को गाल्या दी और तो डंडो से भी पिटाई की सरजंग सिंग ने उसकी आईडी मांगी जो आईडी ना देने पर उसने मना किया तो उसकी पिटाई लगा दी सरपंच पती पर आरोफ है के वे दस्ता बेजों के हेरा फेरी कर लाख रूपे की चपत पहले ही लगा चुका है वहीं रोजगार सायक वगवत सिंग यादव ने बताया कि वह रावगार थाने में जाकर जब रिपोर्ट दर्ज कराना चाहता था तो उसकी रिपोर्ट भी नहीं लिखी गई उसके बाद उसने CM हेलप लाइन एवं राजपाल के नाम शिकायतें भेजी और ऐसे सरपंचपती अपनी गुंडगरदी के दम पर लाखो रुपे की चपत पहले ही शासन को लगा चुका है और प्रशासन के नुमाइंदे अभी चुप बैटे हैं देखने लायक होगा कि इस मामले में प्रशासन क्या रुक अपनाते हैं क्या सरपंचपती पर मामला दर्ज होगा या नहीं यह तो समय ही बताएगा वहें इस मामले में सुत्र बताते हैं कि भगवत सिंग के उपर तमाम तरह के दवाब भी डाले जा रहे हैं ताकि वह शिकायत को वापस ले ले और किसी से कुछ ना कहे उसके उपर राजनीतिक एवं सरकारी तंद्र बहुत दवाब बना रहा है शिकायत वापस लेने के लिए मीडिया की दखल के बाद आकिर होई गई सरपंचपती पर कारवाई यहां एक नई चीज देखनों को मिली कि थाना प्रवारी डीपीएस चोहां जो पता रहे थे कि उनके पास कोई भी शिकायत करने नहीं आया जबकि हकीकत आज रूबरू हो गई सचिपकी पत्नी उसी दिन थाना पहुँची थी जहां से उसे भगा दी गया सचिपकी पत्नी ने थाना प्रवारी के सामने ही कहा नोंने अपने पास में ही सरपंच को बैठा कर रखा था और सरपंच ने और थाना प्रवारी महोदे ने मिलकर उसे वहां से भगा दिया इतना ही नहीं थाना प्रवारी महोदे ने ये तक कह डाला कि इस महीला को गिरफतार करके थाने में डाल दो समझ से परे है कि कहां तो थाना प्रवारी ये कह रहे थे कि उनके पास कोई शिकायत नहीं आई तो FIR कैसे होगी वहीं महीला का आरोप है कि थाना प्रवारी माओजे ने सरपंच पती के साथ मिलकर उल्टा महीला को ही वहां से चलता कर दिया मीडिया की दखिल के वाद आखिरकार FIR लिखी लेकिन उसमें भी शास्की एकारे में बादा डालने वाली धारा नहीं बढ़ाई गई जो कि ग्राम सचिब दौरा CEO से लिखकर मंगाया गया था कि वह शास्की एकार में ही गया था यहां पर उसके साथ मार पीट हुई समझ से परे है कि क्यों थाना प्रवारी DPS चोहां सरपंच पती को बचाने में लगे हो गए है पती केशसा ना प्रवारी DPS चोहां पती केशना पाही थांच पक्रवारी DPS चोहां पताना पाआठ मुना पाहाब। वह शास्कार मेरा निविदेन तो सुकार करें इससे बड़ब। यह तो शिन नहोंने कूछ दिगाय नहीं हमको तो पहले ही बोलना था है कायमी कराओ यह एक गंटे से वेड़ी थी हमारी बात हो चुछी थी नहीं रही तो पर चलाओगी तो बननी करेंगे अब पर पर चुछ नहीं करेंगे तो पर पर लाने से क्या काईमी नहीं होगी क्या वाइव बात चल गए थी तो इसने में बड़ी बत्तमीज लेंट वड़ा है उसका क्या अरे तो मारा है तो उसकी रिपोर्ट हो रही थी ना तुमसे बोला था मेडिकल कराईगे लेके आओ है वह तकाष लेके मेडिकल कराओ और हमारा एक धारेदार कल से लगाये तुम्हारे पीचे कल से लगाये तो कल हम भाइगे हम भी इद्धा बेके सुनवाए मैं तो करवा इसा कर आए अधिक बाद निया कुछिए मेडिकल नहीं होगा तो क्यार में यह दिखें अगर अरे तो ये क्या आका स्मानी हो रही दिखाया था क्या आफ दिन ते बाइर लो रहा ये चीज आपके पास मीचिए तेगो सर पास नियुक्त ही पूंची हो चार वजे का संगता सांगों और हमाच 11 वहा तरह आगा मैं अपनी पंचाद से तुमन के रिगाओं लगता है बहसाना पंचाद में उसमें पीमावास का खाम भी सुजू में उसके पास जा रहाता और एक पीमावास सदूर अपड़ा उसको सला देने के जा रहाता इसी भी रास्ते में सर्कंचाव आ गाए और तुरंत गाली करते रहेकर इसके बाद में हमारी से ताना आप्याइं टाने ऐत्याक अपयार दाए नहीं कि मैंने सो नम्मर पे वी एक डायर के लिए प्टसप किया और वीडियो हिसाड कि लेकर भी जवास मतलब उसका ब्रले कोई साहता नहीं मिली इसके बाद में पर जिलिए में खाया जिले से एसपी सरने कार रवाई की तब जाकि ये इतना सब्सक्राइब करवानी के लिए है अब बोल रहे हैं अभी घस्गोई हो चुके लेकिन अभी तर्फिस की हुआ तो ये न्याज चाहिए हो रहा है जिला पंचास सवकक्ष में आज सामाने सवा की बैठक का आवेजन किया गया इस बैठक में मुख्य मुद्दे रक्षर रूंपण को लेकर थे साथ जिला सिक्षा दिकारी एवं जिला परियोजना समन्वेग द्वाराशालाज निरिक्षन एवं कारी की समक्ष एवं जानकारी लेना था इस बैठक में अर्चना बबलू चोहान, केपि सिंग बागडी एवं समस्ता दिकारी और जनप्रतिदीर मौजूद रहे दिसंबर में होने जा रहे रादोगर नगरपाली का चुनाव को लेकर तैयारियां शुरू हो गई है इसी के मद्दे नजार आज वार्डों का अरक्षन प्रिक्रिया अपनाई गई यहाँ पर नवीन कलेक्टिद भवन में जनप्रतिनिदीयों के सामने फारक्षित वार्डों का चुनाव किया गया इस प्रिक्रिया में महिला अनुस्युचित जन जाति आदिका चैन किया गया इस प्रिक्षित ओने गया वार्ड नूम्बर आठ अन विछडा वर-च्छिडा वरन में वहाँ करूँ पावं नहीं होकि के वेला आऊं का विष्मे से वार्ड नूम्बर तीन अन विछडा वर-च्छिडा वर रह मुथद्चिड और बढुद नेज हां पिछड़ावर चलिए वाट नम्बर फारा अन्द पिछड़ावर वाट नम्बर सत्रा अनुस्कु शिज्जाती महला चलिए आपको सो रहे हो आपका वाट बच गया पिछड़ावर वाट नम्बर चोवीज अनुस्कु शिज्जाती महला देखिए आज नगरपाली का राधुगड विजयपूर का जो निर्वाचन संपन होना है आगामी दिसंबर जन्वरी में उसके लिए वाटों के आरक्षण की फिर्किरिया संपन होई है और जो नियमानुसार विभिन वाट अनुसूचिज जन जाती अन्य पिछड़ा वर के महला इवं मूक्त का आरक्षण होगा है और जो 24 वाटों का आरक्षण होता था वो सभी के सामने पीरिक्रिया संपन मंगलवार को बजरंग दल राजपुतु युवा संगठन ने रादोकर के मुखे चोराय पर फिर्म ने देशक संजलीला बंसाली के खिलाब मुर्दाबाद के नारे लगाए एवम उसका पतला देहन भी किया जिसमें गोलू प्रिजपती, टिंकल भट, लक्की जैन, धर्में धर्मेंद प्रिजपती आदिव पस्तित थे, बताया जा रहा है कि रानी पदमवती के जिवन पर बनी इस फिल्म में इतियास के साथ खिलवार किया गया है, इतियास में रानी पदमवती का नाम शोर और बीरता के साथ लिया जाता है, फिल्म में कई आपत्ती जनक सीन दिय जिसको अटाने की मांग की जा रही है। जहां तक हमारी जानकारी है कि गुना शेहर में सुबह से लेकर रात तक नोएंट्री होती है। उसकी बच्ची इस डंपर से टकराते हुए बाल बाल बच्ची हाला कि इसमें चालक की कोई गलती नहीं थी। उसके बाद भी ट्रक चालक मौके से फरार हो गया। लोगों के हाथ लगा तो बस क्लीनर और क्लीनर ने जो कहा उसको सुनकर आप भी दंग रह जाएंगे। क्लीनर ने बताया कि उनकी एक दलाल के साथ सेटिंग है जो पुलिस के साथ मिलकर उन्हें नो इंट्री के समय में भी शेहर में प्रिवेस दिलवाता है। बात चली रही थी कि अचानक उसके पास एक फोन आता है। उस फोन की रिकोर्डिंग अगर आप सुनेंगे तो कहेंगे क्या कल्यूग है। फोन करने वाला कौन था ये हम नहीं जानते। पर उसने पुलिस विवाक के एक व्यक्ति का नाम लिया और कहा कि कोई बात नहीं गाड़ी जाने दो हमारी सेटिंग है गाड़ी छोड़वा हाला कि वहां खड़े लोगों ने पुलिस को पहले ही फोन कर दिया था। इसके बाद दो पुलिस कर्मी वहां मौके पर पहुंचकर डंपर को साथ ले गए। इसके बाद क्या हुआ ये जानना हमारी भी उच्छुक तक थी जो की ट्रेफिक थाना प्रवारी से मिलकर ही पाए। अर्वारी पुलिस का गरता तुम नहीं यहां पारे जाए। तो फ्रन वाद रहे तुम कैने यहां लिगाने घुच्छा रही होँ जारी पुलिस अन्ण फ्रहु हों जाने लिग क्ली ओभ जाने से अर्ट मेरे खाली होँ जारी जिए प्लिस वाला ओगा नाम तो बता दो नाम तो बता दो क्या प्लिस वाली दो अच्छा करवाई कर दो खाली कर वाएं कि अधे नाम प्लिस वाली मिल जाते हैं तो उनको देज़ेटे दो सर्वीजें दो सर्व गया था वाटकरमांग 32 गुलाब गंज खेरजर रोड के लोगों ने बताई अपनी समस्याएं केंट से लेकर खेजरा की ओर जो रोड जाती है उस पर नालियों का गंदा पानी बहता रहता है वहीं रोड पर काफी गहरे गड़े भी हो चुके हैं जिन में पानी भरा रहता है कई बार तो कई have बड़ी तेज रफतार से निकलते हैं जिसके गंडों में भरा पानी रागेरों पर उचट जाता है जिससे वहां रहने वाले वा निकलने वाले लोगों को खासी परस्याणियों के सामना करना परदा है वहां के वाडवासियों का कहना आएगी कई बार इसकी शिकायत वाड़ परसदवर नगरपालिका में की है लेकिन आज तक कोई सुनवाई नहीं हुई इससे यहां के लोगों को परिशान होना पड़ रहा है कि अधर दूकान के आगे काफी 11 गटा हुई है इससे पहान निकलती है लोगों परिशान ही पड़ती है बच्चों के उपर इसकी जाने वारों के फिचर हो चब जाता है आज पूरी आ रहे है आज़े की बचाप कर भी लेच बाई लेटर को वारा हुआ हो पूरा मललापक की पूरा पानी फिकट्टा हो जाता है परेसा हो जाए। तक इस बारना है जा पारी बसको को आ रहा हो जहीं अजिला मुख्याले पर मुख्यमंत्री स्वराजगार कोशल सम्मेलन का आयोजन हुआ गुना में सम्मेलन में सेक्ड़ों की तादाद में बिरोजगार युवक युवितियां मौजूद रहे वहीं सम्मेलन में युवाओं में खासी दिलस्पीश भी देखी गई जिसमें ओद्योग एक प्रिशिक्षन संस्तान ओद्योग विवागवा जिला रोजगार कारेले के मात्यम से संपन्य हुआ दूसरे का हिस्टोचा था और सोयोजन का समुत्र पार करके माता सीसा का पता लाके देविया का जिलो आपकी पस्तिमा है यह साथ कुछ कर रहे हैं तो फिर क्या करना कुछ पार करें हमारे जो हमारे मुखनी दी मानी विदायक मोदे आने वाले आपके तरह सभी आगे बढ़ जाए और जो आई नहींगे जो विश्टा पाई हुआ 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 है भीदी मानी प्रदान मंत्री महुदे यो मानी प्रदेश के मुख्य मंत्री शुरा सिंह जी चौवान जी के दोरा जो है प्रदेश को किस प्रकार से सदूर्ड बनाये जाए और एकिकृत तरीके से इवाव को कैसे रोजगार प्रदान किया जाए मानने मुख्यमंत्र जी का कहिना ये है कि भी हम सबी लोगों को सरकारी नोकरी नहीं दे सकते परंतु सोयम का रोजगार इस्थापीत करके हम दूसरे को भी रोजगार दे सकते हैं ये मानने मुख्यमंत्र जी का मुख्य उद्देश है उसके साथ में प्रदार मंत्र जी के सयुक्त कारे करम के साथ में जो कौशल विकास और कौशल लिया विकास कौशल विकास Central Government की स्किम है और कौशल लिया विकास जो हमारी मद्यप्रदेश शाषन की स्किम्स है और कौशल लिया विकास का परिवर्ती तुरूप ही यहने कौशल विकास है इसके माध्यम से भी बच्चों को ट्रेनिंग दे कर और उसको रोजगार की योग्य बनाना यहन और बच्चे लोग उसके साथ में कमपणी में रोजगार प्राप्ति के साथ में वो अपना त्यम का भी रोजगार स्थापीत करें ताजियो दुसरे को भी रोजगार स्थापीत करें यह उनका एक मुख्य उद्देश है और इन तीनों विभाग जो सभी कारेक्रम को गुना सरकेट हाउस में बड़ी तादाद में आये गौंड आदिवासी समाज के लोग। बोपाल से आई जांश टीम, टीम के साथ आये सचिप तात्या जी। आदिवासी समाज के साथ आये उनके नेता ने हमें बताया कि जब मुग्मंदी सिवासिंग चौहान बुनाप्रवास पर आये थे तो उनको हमने आदिवासियों की समझ समस्त्याएं बताई थी। 2002 के बाद नबे प्रदिसत आदिवासियों की जाती बदल कर पिछड़े वर्ग में कर दी गई है। 2008 के बाद नबे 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 जाती जाती आदिवासियों की जाती जाती है। आज गौडा आदिवासी समाज के समी लोग यहां इकतरित हुए हैं क्योंकि हमने पहले जब मुक्रमंत्री महोदय गुना प्रवास पर आये थे उस दौरान formulated मुक्रमंत्री महोदय को एग्यापन दिया था साथ ही बोपाल जाकर भी मुक्मंत्री महुदाय से हम मिले थे और जन जाती है मंत्रा लेकर मानी मंत्री जी से भी हम सबने भेंट की थी और उनको अनरोध किया था कि हमारी जो समस्चा है उसका नराकन करें आप कि 2002 के बाद जो हमारे गोड़ा अदिवासी हैं उनकी 90% लोगों की जाती बदलकर फिश्के बर्ग में कर लिए वो तुरूटी बस हुआ है ऐसा कहीं न कहीं ब्रहम हुआ है क्योंकि इनकी जाती में जो खेरुआ सब्द लिखा गया है खेरुआ के पीछे ताथ पर ये था कि ये खेर की लकड़ी से कत्था बनाने का काम करते थे इसलिए इनकी जाती आम बोलचाल में लोग खेरुआ हैं नसे कहने लगे जैसे कोई चेंत काटने जाता है और उससे लोग चेंतुगा कहते हैं उसी प्रकार इनको भी खेरुआ लोग कहने लगे जिसकार चेंतुगा कोई जाती नहीं है उसी प्रकार खेरुआ भी इनकी जाती नहीं है लेकिन संयोग से खेरुगा 12 सरकार द्वारा जारी की गई सूची में पिछले बर्ग में दर्ज है इसलिए इनकी जाती पिछले बर्ग में मानते हुए खेरुगा जाती दर्ज की गई हमने बस्तु इस्तिती से प्रिशासन को सासन को अवगत कराया है और निश्यत रूप से हमें ऐसा लग रहा है कि माने मुख्यमंत्री इनने हमारी मांग को गंबीरता से लिया है और जो जांच दल बोपाल से आया है जो सच्चे बिश्तर के अधिकारी आज यहां उपस्तित हुए हैं उनके समक्स हमारी जांच चल रही है हमें पूरा विश्वास है कि हमारी मांग पूरी होगी उस पर गंबीरता से बिचार होगा जांच में सब कुछ इस्पेस्ट हो जाएगा और हमारी मांग पूरी होगी जो गलती हुई है उसको परिशासन को सदारने के लिए बरिष्ट इस्तर से आदेश जारी होंगे ऐसा विजवास है आप मंतरालाय से आये हैं सच्छी इस्तर के अधिकारी है श्री कातिया जी डीज़ आनने उसमें आज बस इतना ही कल नई खबरों के साथ हम फिर आजे रोंगे तब तक के लिए नमस्कार